अब सभी का स्वागत है आज हमारे यूटूब चैनल में अज हम बनाने जा रहे हैं अलू और वैगन की सब्जी अलू वैगन की सब्जी बनाने के लिए फ्रेंट से करीब 3 पाईय वैगन था इसको हमने काटके दो लिया है और यह आधा किलो करीब है अलू अलू को भी हमने क आज के धूलिया है चाट लिया है यह दो बड़ी साईज के प्याज हैं और यह परीबृ pac शे साथ से कले लेशन में तहें इसको बरीब काट लिया है और यह एक हिंटषददरक का जोगी इसको परीब काट लेंगे और हमने चढ़ा दी tentangट कि अदिये कराई यहमारी गरम हो चुकिया इसमें डाल देते हैं तेल को हम गरम होने देते हैं तेल हमारा करम हो गया फ्रेंट सब इसमें हम डाल देते हैं जीरा जीरा को तड़कने देते हैं जीरा हमारा फ्रेंट्स तड़क गया है विसमें हम डाल देते हैं तड़का तड़के को हम लाल होने तब ढूनते हैं प्रेंट्स देख सकते हैं तड़का हमारा सुनेरा होने लग गया है तोड़ा सोर होने देते हैं प्रेंड्स देख सकते हैं, तड़का हमारा सुनहरा हो चुका है, बिल्कुल गॉल्डन ब्राउन हो गया है, अब इसमें हम डालेंगे तीन मेडियम साइज के टमाटर काचिये थे, और इसमें अब डालेंगे, एक छोटा चम्मज भर के हल्दी का, और दो चम्मज नमक का, प्रेंड्स देख सकते हैं, मसाला हमारा बिल्कुल पक गया है, मसाला निच्चे ची पकने लग गया, और इसमें हम डालेंगे बैगन, आज हम थोड़ा अलग तरीके से बनाएंगे, बैगन को डाल के, मिक्स कर देंगे, प्रेंड्स देख सकते हैं, सबजी हमने छोक दिये, और दिखाना भूल गए, और भूल कया गए, कोई आ गया था, और हम सबजी में बैगन तक तो दिखाए दिये थे, आलू डाल के और मिक्स करके, हमने पाने डाल दिया है, और इसको अब हम ढख देते हैं, अब फ्रेंट्स देख सकते हैं, बैगन पहले भूलने से, आलू पकने में तो टाइम लगता है, लेकिन बैगन पहले ही गल जाता और सबजी बुल-बुल गाड़ी तरे बनते है, देख सकते हैं, सबजी का कलर और ओप, बिल्कुल ये नए तरीके की बनने वाले सबजी अलो और वैगन की बिल्कुल पर्फेक्ट तयार है, उसको आप रोटे के साथ, चावल के साथ, जैसे मर्जी खा सकते हैं,